नमस्कार, Sigma class में आपका स्वागत है। आज हम किराडू के मंदिर के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे। मैं किराडू का मंदिर बोल रहा हूँ। आज मैं आपको बताऊंगा क्यों कहा जाता है मुझे श्रापित धोरों के गढ़ बाड़मेर में मैं किराडू का मंदिर स्थित हूँ। मेरी स्थापत्य शैली मध्य प्रदेश के खजुराहो मंदिरों की शैली से ज़्यादा समानता रखती है, इसलिए मुझे राजस्थान का खजुराहो कहा जाता है। दक्षिण भारतीय शैली में बना मैं अपनी स्थापत्य कला के लिए प्रसिद्ध हूँ। बाड़मेर से 43 किलोमीटर दूर हाथमा गांव में मैं स्थित हूँ। कहा जाता है कि 1161 ईस्वी पूर्व मेरा नाम किराटकूप था। करीब एक हज़ार ई में यहाँ पर पांच मंदिरों का निर्माण कराया गया। मेरी श्रृंखला में सबसे बड़ा मंदिर शिव जी को समर्पित नजर आता है। खंभों के सहारे निर्मित मैं भीतर से दक्षिण के मीनाक्षी मंदिर की याद दिलाता हूँ, तो मेरा बाहरी आवरण खजुराहो का रंग लिए हुए है। काले व नीले पत्थर पर हाथी, घोड़े व अन्य आकृतियों की नक्काशी मेरी कलात्मक भव्यता को दर्शाती है। मैं आपको अपनी रहस्यमयी बात बताता हूँ। मुझ पर अक्सर विदेशी आक्रमण होते रहते थे। आम जनता और राजा खुद भी इन आक्रमणों से तंग आ चुके थे। ऐसे में राजा सोमेश्वर ने एक साधु से मदद मांगी। साधु से राजा ने वादा किया कि वो उनकी और उनके शिष्यों का ख्याल रखे। इसके बदले में साधु संत मेरी रक्षा करेंगे। उस वक्त दोबारा मेरी जगह बहुत ही समृद्ध हो गई और सब खुशी से रहने लगे। कुछ समय बाद साधु कहीं गए और अपने पीछे एक शिष्य को छोड़ गए जो उस जगह का ख्याल रखे। साधु के जाते ही राजा और प्रजा शिष्य को भूल गई और अपने काम में व्यस्त हो गई। उस समय शिष्य बीमार हुआ, लेकिन एक कुम्हार की पत्नी के अलावा किसी ने भी उस शिष्य का ध्यान नहीं रखा। जब साधु वापस आए तो शिष्य की हालत देखकर बहुत गुस्सा हुए और श्राप दिया कि जिस जगह इंसानियत नहीं है वहां के लोग पत्थर के हो जाएंगे। यही कारण है कि मेरी इस जगह के आसपास कोई निवास नहीं करता है और रात के समय कोई भी इस जगह के आसपास नहीं घूमता है। मुझ में पांच मंदिर हैं, जिसमें चार भगवान शिव के तथा एक भगवान विष्णु का है। मेरी मूल निर्माण शैली नागर है। मैं परमार और सोलंकी शैली का मिश्रण हूँ। मुझ में सागर मंथन, कृष्ण लीलाएं, रामायण व महाभारत के दृश्य दिखाई देते हैं। मेरे मंदिरों के सामने तीन पैरों की महिषासुर मर्दनी की मूर्ति स्थित है। मुझ में स्थित सोमेश्वर मंदिर प्रतिहार या महामारू शैली में बना है। 1178 ईस्वी में मुझ पर मोहम्मद गौरी ने तथा अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण किया था। शिल्पकला के कारण मुझे मूर्तियों का खजाना कहा जाता है।